हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-01 Lesson 15 अफ्रीका पढ़ने वाले हैं। दोस्तों, ये जो लेसन है ये कुछ ज़्यादा खास है नहीं, इसके अंदर में कुछ हमें ज़्यादा पढ़ने के लिए नहीं है और जो क्वेश्चंस भी बनते हैं वो उतने ज़्यादा पेपर्स में पुटअप करते हुए नहीं देखा है मैंने, बट फिर भी आपका लेसन का एक पार्ट है, बुक का एक पार्ट है, तो इसको हम क्लियर करेंगे फटाफट। तो दोस्तों, इस लेसन को टोटल तीन सेगमेंट में बांटा हुआ है, जिसमें पहले सेगमेंट में आप पढ़ते हो उत्तरी अफ्रीका के बारे में, दूसरे सेगमेंट में पश्चिम अफ्रीका के बारे में और तीसरे सेगमेंट में दक्षिण अफ्रीका के बारे में हमें पढ़ना होता है। ठीक है, यहाँ पे जो मेनली क्वेश्चन बनते हैं, पहला एक क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है आपके बुक के अंदर में दुल्हन का मूल्य के लिए। ठीक है, कि दुल्हन का मूल्य क्या होता है, अफ्रीका के अंदर में किस तरह से दुल्हन को कंपेयर किया जाता था। जैसे अभी हमारे भारत के अंदर में क्या होता है कि दहेज लेने का सिस्टम है, दहेज लेते देते हैं, जबकि वो इलीगल है, बट फिर भी आज के समय में वो चलती है प्रथा। ठीक है, और पुराने समय से चलती हुई आ रही है प्रथा। तो उसी तरह से एज लाइक दहेज, वहाँ पे दुल्हन का मूल्य लिया जाता था, तो उसके बारे में हमें पढ़ना है। दूसरा यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो आपकी अर्थव्यवस्था से लेकर है, आपकी नहीं, उत्तरी अफ्रीका, दक्षिणी अफ्रीका, पश्चिमी अफ्रीका की जो इकोनॉमी थी, ठीक है, इकोनॉमी से रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चन बन जाता है कि किस तरह की उनकी इकोनॉमिक थी। तीसरा यहाँ पे आ जाता है क्वेश्चन एक व्यापार व्यवस्था को लेकर। चौथा क्वेश्चन यहाँ पे समाज और धर्म को लेकर यहाँ पे क्वेश्चन बनता है। ठीक है, तो यहाँ पे टोटल चार टॉपिक हमें ये क्लियर करना है। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ दुल्हन का मूल्य के लेकर कि दुल्हन का मूल्य किस तरह से देखा जाता था, तो दुल्हन का मूल्य देखने के लिए वो क्या करते थे, पशुधन को मानते थे, प्रमुख मानते थे। पशुधन मतलब क्या होता है, ठीक है, पशुधन मतलब कि जो भी जानवर है, जैसे गाय भैंस, जो भी आप दे सकते हो। तो पहले इंडिया में भी कई जगह आप अगर आप अपने दादा दादी की बात करोगे तो क्या होता था, दादा दादी या फिर उनके दादा दादी अगर हैं आपके घर में, कोई बड़े बुजुर्ग हैं, उनसे बात करोगे तो शादी में क्या होता था, लड़की के साथ साथ में जो लड़की के माँ बाप क्या होते थे, गाय भैंस को भी विदा करते थे, गाय भैंस को भी देते थे दान में कि ले जाओ, दहेज के तौर पे ही दिया जाता था। ठीक है, पर अफ्रीका में क्या होता था कि जैसे लड़की का जो भी है शादी हो रहा है तो उनकी हैसियत का मुकाबला उससे लगाया जाता था कि वो कितना पशुधन दे रहे हैं। ठीक है, अगर जिसके पास ज़्यादा जानवर है, जिसके पास ज़्यादा है तो वो ज़्यादा पशु देते थे, ज़्यादा हेल्दी देते थे, अच्छे पशु देते थे। ठीक है, तो इस तरह से वो अंदाज़ा लगाया जाता था और शादी होने का एक मेन प्रोसेस माना जाता था। ठीक है, अगर लड़का आया हुआ है शादी करने के लिए तो जब तक उसे पशुधन नहीं मिलेगा शादी प्रोसेस पूरा नहीं होता था। ठीक है, तो इस तरह से एक चीज़ें चलती थी। तो यहाँ पे मूल दुल्हन का मूल्य किससे लगाया जाता था, पशुधन से लगाया जाता था, जो कौन देता था, लड़की का फादर देता था। किसको देता था, तो लड़के को देता था। और ये पूरा एक तरह से डॉरी सिस्टम जो हमारे यहाँ पे दहेज पड़ता है उसकी तरह से ही रेगुलेट होता था। ठीक है, ये समझ में आता है। तो कुछ ज़्यादा खास है नहीं इसमें, इतना ही आपको पढ़ना है। यहाँ पे जो दूसरा टॉपिक बनता है इकोनॉमिक का बनता है कि किस तरह से उनकी अर्थव्यवस्था सर्कुलेट होती थी, रेगुलेट किया जाता था। ठीक है, इकोनॉमिक को लेकर। ठीक है, समाज और अर्थव्यवस्था, राजनीतिक व्यवस्था के बारे में क्वेश्चन बन जाता है ना यहाँ पे। तो ये इस क्वेश्चन का आंसर अगर आप बात करो तो इनकी जो अर्थव्यवस्था थी, यहाँ पे सरकार का संक्षिप्त रूप, जैसे राजा को प्रमुख, यहाँ पे किंग को प्रमुख माना जाता था। ठीक है, जो राजा होता था ना उसको प्रमुख माना जाता था। अनुवांशिक आधार पर था कि राजा के बाद उसका जो बड़ा पुत्र होगा वही राजा बनेगा। ठीक है, जो भी प्रमुख फैसले होते थे, डिसीजन लिया जाता था, उसमें राजा की भागीदारी होती थी, ठीक है। बिना राजा के सहमति से प्रमुख फैसले नहीं लिए जाते थे। अलग अलग विभागों का वर्गीकरण किया गया था। जो भी डिपार्टमेंट्स होते थे, जैसे आज के समय में फाइनेंस मिनिस्ट्री अलग है, डिफेंस मिनिस्ट्री अलग है, ठीक है। तो इस तरह से क्या होता था, अलग अलग विभागों विभागों का वर्गीकरण किया गया था जिससे काम का आसानी हो सके। अलग अलग व्यक्तियों की नियुक्ति की गई थी राजा के द्वारा, ठीक है, जिससे अर्थव्यवस्था को संचालित किया जा सके। टैक्स लगाए गए थे, ठीक है, जो कर व्यवस्था था उसको लागू किया गया था, उसको देखभाल करने के लिए एक अलग से व्यक्ति को अपॉइंट किया गया था। और सारे व्यक्ति जो भी जिनको नियुक्त किया जाता था वो सारे डायरेक्टली किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते थे, राजा के लिए रिस्पॉन्सिबल होते थे। मतलब जो भी मैसेज होगा ना वो डायरेक्टली राजा को ट्रांसलेट किया जाता था, ठीक है। तो इस तरह से उनकी अर्थव्यवस्था चलती थी। व्यापार आधारित अर्थव्यवस्था थी, ठीक है, वहाँ पे व्यापार आधारित अर्थव्यवस्था देखी गई। पर व्यापार के अंदर में भी बात करोगे तो व्यापार का भी अगर हम बात करें कि व्यापार किस तरह से था, तो व्यापार उनका कृषि आधारित व्यापार था, ठीक है। वहाँ पे शिल्प कृतियाँ या फिर ना किसी तरह का और चीज़ें नहीं देखने के लिए मिलती हैं, ठीक है। वहाँ पे व्यापार हमें किस तरह की मिलती है, कृषि आधारित व्यापार मिलती है, वहाँ पे कृषि का जोर ज़्यादा था, ठीक है। और राजाओं को यहाँ पे ना एक चीज़ और, राजा को यहाँ पे देवी देवताओं के समान माना गया, ठीक है, राजा को यहाँ पे देवी देवताओं के समान माना गया, ठीक है। और इनकी जो खेती होती थी कृषि पे आधारित होती थी, ठीक है। धातु क्रम का उनका बहुत कम यूज था। पशुपालन, शिकारी व्यवस्था, पशु ये सब चीज़ें होती थी, संग्रहण करके अपना जीवन व्यापन करते थे ये सारे लोग, ठीक है। पशुपालन पर आधारित थी, एक जगह से दूसरी जगह घूमते भी थे ये पशुओं को लेकर, ठीक है, शिकारी की ज़िंदगी जिया करते थे। तो इस तरह से चीज़ें देखने के लिए मिल जाती है। और आज भी अगर आप अफ्रीका के लोगों को देखोगे तो वो उसमें वही चीज़ें दिखेंगी कि बहुत ज़्यादा गरीबी है वहाँ पे, ये चीज़ें हैं, तो आप उससे भी अंदाज़ा लगा सकते हो कि किस तरह की व्यवस्था थी वहाँ पे, ठीक है, समझ में आता है। तो वो नॉर्मली जो होते थे दक्षिण बंधु समाज जो होते थे पशु व्यवस्था पर आधारित होते थे, ठीक है। दक्षिण अफ्रीका के जो भी है ना ये पूरा पशुधन व्यवस्था पे ही आधारित उनका जीवन व्यापन चलता था। उनके बड़ी संख्या में उनके पास भेड़, बकरी, गाय ये सारे पशु पशु हुआ करते थे, पालते थे और वो सामूहिक कृषि करा करते थे, ठीक है। समुदाय कृषि मतलब एक एक व्यक्ति अकेले नहीं करता था, पूरा झुंड होता था, झुंड के साथ में वो रहते थे। अफ्रीका के लोगों का यही चीज़ें देखने के लिए मिलती है कि वो सिंगल पर्सन नहीं रहते हैं, वो पूरा झुंड में एक साथ में ही वो वहाँ पे रहते हैं, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ें यहाँ पे आती हैं। यहाँ पे एक पिरामिड वाला भी आता है कि धर्म को पिरामिड से किस तरह से, तो यहाँ पे राजा को विशेष महत्व दिया जाता था, देवी देवताओं से तुलना की जाती थी राजा को, ठीक है। राजाओं की मृत्यु के बाद जो लोग उसमें विश्वास करते थे, जैसे उन्हें राजा मानते थे कि पुनः जीवन लेगा, ठीक है, तो उसके ऐशो आराम के लिए पिरामिड बनाए जाते थे। ऐशो आराम के लिए इसलिए क्योंकि पिरामिड के अंदर में उनकी सारी ज़रूरतें की जो चीज़ें होती थी, जो यूज़ करते थे डेली रोज़मर्रा की चीज़ें, सोने चांदी हीरे जवाहरात, वो सारी कुछ भी उसमें डाला जाता था, पिरामिड बनाकर उसमें डाला जाता था। और ये मानना होता था लोगों का कि वो दोबारा से जन्म लेगा। साथ साथ में राजा के साथ साथ में उसके दास दासियों को भी उसमें रखा जाता था, ठीक है, कि अगर कभी राजा को मान लो जरूरत पड़े तो वो सारी चीज़ें भी वहाँ पे रहे, ठीक है। तो ये सारी जो चीज़ें बता रहा हूँ ना, जितनी बुक्स पढ़ोगे, जितने आर्टिकल्स पढ़ोगे आप, उसके हिसाब से आपको उतनी चीज़ें पता चलेंगी, मतलब जितनी मुंह उतनी बातें, ये चीज़ें हैं, ठीक है। तो ये वाला चैप्टर अल्टीमेटली मैं ये कहूँगा कि ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, नॉर्मल इसमें क्वेश्चंस यही बनते हैं, ठीक है। इसी तरह के क्वेश्चन है समाज और धर्म को लेकर कि किस तरह से चीज़ें चल रही हैं, ठीक है। एक बार आप पढ़ सकते हो, ठीक है, और इसमें यही सारी चीज़ें आपको पढ़ने के लिए मिलेगी, ठीक है। यहाँ पे आपके क्वेश्चंस की भी मैं बात करूँ जो आपके बुक के अंदर में दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे चार क्वेश्चन दिया हुआ है। चार क्वेश्चन में पहला यही है, दुल्हन का मूल्य क्या था, ठीक है, वो सामाजिक संबंधों को किस प्रकार से नियंत्रित करता था। तो दुल्हन का मूल्य क्या होता था, पशुधन के हिसाब से माना जाता था। पश्चिमी व्यापार में व्यापार पश्चिमी अफ्रीका में व्यापार राज्य निर्माण का प्रमुख आधार था, ठीक है। क्या आप इससे सहमत हैं? तो नहीं, क्योंकि व्यापार प्रमुख आधार नहीं था, क्योंकि इनकी जो मिश्रित कृषि व्यवस्था आधारित थी, पशुधन पे निर्भर थे, व्यापार बहुत कम देखने के लिए मिलता था, तो इस सहमत नहीं है, ठीक है, हम ये कह सकते हैं यहाँ पर। और साथ साथ में यहाँ पर अगर आप बात करोगे तो राजतंत्रीय व्यवस्था थी, ठीक है, और व्यापारिक उत्तर मार्ग किससे आते थे, पश्चिम वाले साइड में नहीं था, उत्तर से दक्षिण की ओर व्यापार होता था, ठीक है। मध्य में भी व्यापार हुआ करता था, बहुत कम, बहुत कम। व्यापारिक मार्ग पर राजा का डायरेक्ट नियंत्रण होता था, विभिन्न राजतंत्रों के द्वारा युद्ध भी होता था व्यापार को लेकर, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ें यहाँ पर आप यहाँ पे बता सकते हो, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन जो होगा, मिस्र में राजतंत्र और सरकार के स्वरूप में संक्षिप्त परिचय, जो मैंने बताया राजा को मतलब किस तरह से राजा के बाद उसका बड़ा लड़का बनेगा, राजा को देवी देवताओं के समान माना जाना, ठीक है, अलग अलग वर्गों का विभाजित करना, ठीक है, उसके लिए नियुक्ति करना, और हर वर्ग जो भी हर जो भी नियुक्ति होगी वो राजा को रिस्पॉन्सिबल डायरेक्ट होना, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ें यहाँ पे दिखाती है। और लास्ट यहाँ पे क्वेश्चन आ जाता है दक्षिण अफ्रीका की अर्थव्यवस्था की ओर संक्षिप्त परिचय। तो दक्षिण अफ्रीका की अर्थव्यवस्था किस प्रकार की थी, तो अर्थव्यवस्था की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे दक्षिण अफ्रीका के अर्थव्यवस्था के अंदर हम कहते हैं कि शिकारी पशु पे आधारित थे, ठीक है, वो खेती पे मिश्रित खे, मिश्रितवादी खेती व्यवस्था पे आधारित थी, कृषि व्यवस्था पे आधारित थी, ठीक है। व्यापार बहुत कम मिलता है, धातु क्रम की बहुत कम जानकारियाँ वहाँ में मिलती हैं, ठीक है, धातु क्रम शामिल नहीं था एक तरह से, शिल्प कृतियाँ, धातु कृति जो भी चीज़ें हैं वो वहाँ पे नहीं देखने के लिए मिलता है, ठीक है। तो बहुभाषी लोग हुआ करते थे, अलग अलग भाषा के लोग होते थे, अलग अलग कल्चर के लोग होते थे, क्योंकि अफ्रीका पूरी तरह से एक बीहड़ इलाका है, झुंड वाला। बीहड़ मतलब ये नहीं कि सूखा वाला, ऐसा नहीं, चंबल वाला बीहड़ नहीं, कहने का मतलब ये कि आदिवासी लोग बहुत ज़्यादा हैं वहाँ पे, ठीक है। तो जितने जितने समूह होते हैं, जितने जितने अलग अलग जाति धर्म के लोग हैं, उसके हिसाब से अलग अलग बहुभाषी लोग हैं और सबका अपना अपना कल्चर है, ठीक है। अगर आप कभी डिस्कवरी पे देखोगे ना तो आपको पाँच हज़ार दस हज़ार तरह के लोग वहाँ पे दिख जाएंगे अलग अलग कल्चर के, ठीक है। तो अफ्रीका का ये खासियत रही है। समझ में आता है दोस्तों। तो यहाँ पे ये वाला चैप्टर यहाँ पे ही इतना खत्म होता है। अगर कहीं पे कोई डाउट रहता है, आपको समझ में नहीं आया, या फिर आपको लगता है कि मैंने कोई चीज़ इसमें नहीं बताया, तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। और भी इस तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल The e nub को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, अपने दोस्तों तक शेयर करें, और आपके हर एक सब्सक्राइब से हम मोटिवेट होते हैं कि और वीडियो बना सके, अच्छी वीडियो आपके तक पहुंचा सके, अच्छी क्वालिटी को इंप्रूव कर सके हम अपनी भी, ठीक है। तो ये सारी कोर्सेज रहती है हमारी, तो वीडियो को जरूर लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। और हमें सपोर्ट करने के लिए आप सब्सक्राइब के बगल में एक ज्वाइन का बटन आ रहा होगा, आप हमें ज्वाइन भी कर सकते हैं, जिससे हमें मोटिवेशन मिलती है। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye, take care, all the best.